Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइज हमेशा की तरह आज का जो टॉपिक होने वाला है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज गाइज आपने लास्ट हमारे जो जितने भी जो टॉपिक्स आपने देखे होंगे आपको ये ऑब्जर्व हुआ ही होगा कि कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्टर साहब हमें बता रहे हैं। तो गाइस आज का जो टॉपिक होने वाला है हमारा pneumonia के ऊपर होने वाला है। देखिए गाइस कई बार क्या होता है आपके जो डॉग में निमोनिक कंडीशन डेवलप हो जाती है। अब गाइस ये जो निमोनिक कंडीशन है वो कैसे डेवलप होती है उसके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर कंप्लीटली चर्चा करेंगे। देखिए गाइस जहां भी हम pneumonia की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि pneumonia होता क्या है। देखिए गाइस अगर pneumonia की कहीं भी टर्म आए आपको ये देख लेना है कि inflammation of lungs होएगी। अब गाइस ये इन्फ्लामेशन lungs है दो टाइप से हो सकती है, या तो अगर lungs के अंदर जो एयर जो सैक्स पाए जाते हैं उनमें अगर पस की डेवलपमेंट हो जाए यानी पस फिल हो जाए या कोई भी फ्लूइड फिल हो जाए तो जिसकी वजह से इन्फ्लामेशन हो सकती है। अब गाइस कुछ हम बेसिकली जो एक टिपिकल जो कॉजेज होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, तो ध्यान से आप इसे इन बातों को ज़रूर से सुनिए और अच्छे से ऑब्जर्व करना है जो भी आपको पॉइंट्स बताया जाएगा। और अगर गाइस आपका कुछ भी डाउट आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे बात कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले कारण तो क्या होता है वायरल और बैक्टीरियल। देखिए गाइस क्या होता है, वायरल और बैक्टीरियल अगर इन्फेक्शन हो जाता है अगर lungs के अंदर तो वो काफ़ी ज़्यादा जो ब्रोंकाइटिस बीमार ब्रोंकाइटिस भी कर देता है, ट्रैकियाइटिस भी कर देता है और फेरेंगाइटिस भी कर देता है। तो गाइस ऐसी ये तीन कंडीशंस है जो डेवलप हो जाती है बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शंस की वजह से। तो गाइस पहला कोज तो इसका ये था। तो गाइस अब दूसरा कोज है breathing in a poisonous substance. अब इसमें क्या होता है गाइस, अगर मान लो आपके घर में कोई भी ऐसा केमिकल सब्सटेंस ऐसे ही नीचे पड़ा हुआ है, अगर वो इनहेल कर लेता है या कोई भी उसने फॉरेन एलिमेंट इनहेल कर लिया जिसकी वजह से lungs का जो एरिया है बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है, तब pneumonia के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अदर गाइस दूसरा रीजन आता है फंगस की वजह से। अब गाइस आप सोच रहे होंगे कि फंगस कैसे होता है। देखिए गाइस फंगस जब भी ट्रांसमिट करती है तो वो स्पोर्स की फॉर्मेशन में ट्रांसमिट करती है, यानी स्पोर्स डेवलपमेंट की वजह से। जब फंगस अपने स्पोर बनाएगी तो अगर आपका डॉग जो है वो इनहेल कर रहा है, अगर वो फंगस जो है वो अंदर जा रही है तो उसकी वजह से भी चांसेस है बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लामेशन होने के, निमोनिक कंडीशन डेवलप होने का फंगस रीज़न भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रीज़न है। और आपको पता भी होना चाहिए कि मुझे क्या क्या प्रिवेंशन रखनी है। देखिए गाइस प्रिवेंशन आपको वीडियो के एंड में बताई जाएगी। अब हम गाइस बात करते हैं स्पेशल पॉइंट्स के बारे में जो सिम्टम्स हैं। तो गाइस सिम्टम्स में आपको सबसे पहला तो देखना है इन्फ्लामेशन होएगी और गाइस काफ़ी ज़्यादा वो डीप कफ करेगा। डीप कफ यानी इतनी ज़्यादा खांसी करेगा और फ्रीक्वेंट खांसी नहीं होगी इसके अंदर, थोड़ा टाइम दे के करेगा यानी उसको गैप लगेगा। और गाइस रैपिड ब्रीदिंग होगी यानी काफ़ी ज़्यादा हाफना स्टार्ट कर देगा, डिफिकल्टी होगी उसको सांस लेने में बिकॉज गाइस काफ़ी ज़्यादा पेन हुआ है क्योंकि गाइस इन्फ्लामेशन हुई है। अब इन्फ्लामेशन तो आपको पता ही है, रीजंस इन्फ्लामेशन के मैंने बता दिए, या तो उसमें पस हो या उसके अंदर फ्लूइड डेवलप हो तो उसकी वजह से भी ये कंडीशन डेवलप हो जाती है। तो गाइस हमने जो नॉर्मल तो बात कर ली है टिपिकल सिम्टम्स की, अब हम सिंपल बताते हैं आपको गाइस इसके अंदर फीवर भी हो जाता है, लेथार्जिक कंडीशन डेवलप हो जाएगी और वीजिंग भी करेगा। और गाइस क्या होगा, आपका जो डॉग है काफ़ी ज़्यादा भूख भूख नहीं लगेगी उसको, यानी लॉस ऑफ एपेटाइट चली जाएगी और काफ़ी ज़्यादा उसको सुस्तनेस फील होगी। और जैसे आप उसके साथ खेलने की कोशिश करोगे तो वो आपको रिफ्यूज़ कर देगा। तो गाइस बेसिक सिम्टम मैंने आपको ये क्लियर कर दिए हैं। अब गाइस हम बात करते हैं मेन जो चीज़ आती है हमारे यहाँ पे डायग्नोसिस की, कि आपको डायग्नोस कैसे करना है। देखिए डायग्नोस आपका वेट करेगा, आपको अपने वेट से कंसल्ट करना है। वेट क्या करते हैं, एक्सरेज लेते हैं। अब गाइस एक्सरे से पता चल जाता है कि lungs के अंदर या ब्रोंकाइटिस के अंदर या सॉरी ब्रोंकिया के अंदर क्या भर गया है, फ्लूइड भर गया है या कोई भी पस वगैरह है जो म्यूकस टाइप होती है, जो जिसे आप नॉर्मली देसी लैंग्वेज में बलगम भी बोल देते हो, वो भर गई है या क्या चीज़ है उसके अंदर, तो वो हमें एक्सरे के थ्रू अच्छे से पता चल जाएगी। तो गाइस आपको अपने वेट से कंसल्ट करना पड़ता है। अब गाइस मैं आपको जो वीडियो का जो मेन जो पार्ट बताने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है because guys ये एक ट्रीटमेंट है और गाइज इस ट्रीटमेंट के बारे में आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है बिकॉज गाइज कई बार क्या होता है, कुछ नॉन प्रैक्टिशनर जो होते हैं वो ऐसी मेडिसिन्स लगा देते हैं जिसकी डॉग की डॉग की जो हालत होती है वो दुगना ख़राब हो जाती है। यानी हम उन्हें बचाना चाहते हैं लेकिन वो वेट की हेल्प से ही, या ऐसा कोई वेट हो जिसने अच्छी प्रैक्टिस ना की हो, जो अच्छी क्वालिफिकेशंस वाला ना हो, तो वो क्या करते हैं निमोनिक कंडीशन को और एनहांस कर देता है। तो गाइस इसमें आज मैं आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ, आप ज़रूर ध्यान से देखिए। सबसे पहले तो गाइस आपको ये एग्जामिन करना है, अगर आप एक वेट हो तो ये आप ये एग्जामिन करना है कि जो फ्लूइड अंदर भरा है आपको वो ट्रैकियल वॉश करके वो फ्लूइड का कुछ पार्ट निकालना और ये एग्जामिन करना है ये कौन से वायरस की वजह से हुआ है या कौन से bacteria की वजह से हुआ है। अगर गाइज ये कंडीशन दोनों मिल रही है यानी वायरस और bacteria, तब आपको ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक अपने डॉग को देनी है। अगर गाइस आपके जो डॉग के अंदर जो फंगस की डेवलपमेंट की वजह से निमोनिक कंडीशन डेवलप हो रही है, तब आपको एंटी फंगल ड्रग्स आती हैं मार्केट में, बहुत ही ज़्यादा dogs के लिए स्पेशली अवेलेबल हैं। इंटासेफ कंपनी भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती है, अच्छे अच्छे रिजल्ट वाले बनाती है, तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और गाइस क्या होता है इसके अंदर नॉर्मल एक मेडिसिन होती है गाइस, हम जिसे बोलते हैं NSAIDs, non steroidal anti inflammatory drugs होती है, वो भी इसमें दी जाती है। और गाइस मैं जो आपको ये जितना भी जो ट्रीटमेंट बता रहा हूँ आपको वेट की हेल्प से ही करवाना है, ऐसा नहीं है कि आप खुद ही घर ला के इलाज कर रहे हो, नहीं गाइस, बिल्कुल ही इंजीरियस होता है हेल्थ के लिए, आपके डॉग की डेथ भी हो सकती है बिकॉज काफ़ी ज़्यादा सीरियस कंडीशन में भी pneumonia डेवलप हो सकता है और हार्ट पे जाके भी अटैक कर सकता है। और गाइस आपको इसके अंदर एडिशनली में क्या देनी है आपको, जो गाइस जैसे आपने सुना होगा कि ऑक्सीजन दी जाती है ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की हेल्प से, तब आपको गाइस ऑक्सीजन थेरेपी बोलता हूं मैं इसे, ऑक्सीजन थेरेपी आपको दिलवानी है, साथ में आपको फ्लूइड थेरेपी लगेगी और साथ में ही एंटीबायोटिक्स जो आईवी जो चलेगी, आईवी का मतलब होता है गाइस इंट्रावेनस। ये सारा ट्रीटमेंट मैंने आपके सामने डिस्कस कर दिया है। तो गाइस ये बेसिक ट्रीटमेंट था और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप अपने वेट की हेल्प से ही इस ट्रीटमेंट को अप्लाई कीजिए, बिकॉज गाइस हमें प्रॉपर रीज़न पता नहीं है बिकॉज ये pneumonia किसकी वजह से है, फंगस की वजह से, वायरस की वजह से है या अगर कोई फॉरेन पार्टिकल्स उसने खा लिया है, इनहेल कर लिया है उसकी वजह से है।
तो गाइज अब वीडियो का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमारा जो पॉइंट है वो है गाइज प्रिवेंशन का। देखिए इस प्रिवेंशन में सबसे पहला बेसिक प्रिवेंशन आपको क्या करना है, उसके चारों तरफ आसपास ऐसा कोई केमिकल ना ना गिरने दे, ऐसा कोई केमिकल ना हो। लाइक क्या क्या होता है गाइज, हम जब घर पे होते हैं तो हमारी जो मम्मी होती हैं या और कोई भी हमारे जो सर्वेंट है वो क्या करते हैं, जो ये फिनाइल वगैरह यूज़ करते हैं या कोई भी ऐसा केमिकल यूज़ करते हैं फ्लोर को क्लीन करने के लिए, जो शीशे वगैरह को क्लीन करने के लिए, तब गाइज अगर आपका जो डॉग है उसे लिक कर ले या उसे इनहेल कर ले तब निमोनिक कंडीशन डेवलप हो जाती है। दूसरा जो गाइस बेसिक पॉइंट है वो क्या है, जैसे ही आप उसको बाथिंग करवाते हो तो गाइस आपको वहाँ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिकॉज गाइस क्या होता है, कई बार बाथिंग की वजह से जैसे अगर वो कोई भी टैप के नीचे से नहा रहा है तब गाइस क्या होगा, वो पानी जो होगा lungs के अंदर जाने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। बिकॉज गाइस इस चीज़ के बारे में आपको ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो निमोनिक कंडीशन डेवलप कर देगा। और गाइज आपको थर्ड बेसिक पॉइंट क्या याद रखना है, अगर उसको नॉर्मल भी कफ है ना तो आप उसी टाइम ही उसका ट्रीटमेंट करवाओगे। ऐसा नहीं है कि नॉर्मल कफ है ऐसे ही चली जाएगी, पानी वानी पीने से जो जितने भी जो खरखराहट हुई है, जो हर्ष मूवमेंट हुई है गले में, वो ठीक हो जाएगी। नहीं गाइज, आपको अच्छे से उसका ट्रीटमेंट करवा लेना है। तो गाइज आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो आज की अच्छी लगी होगी। और गाइज ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते रहिए। और गाइज मैं आशा करता हूँ मैंने आपको जो भी आज पॉइंट बताने की कोशिश की है आपको समझ में आगे होंगे। बट गाइज अगर फिर भी आपका टॉपिक, टॉपिक के अंदर अगर डाउट आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। और गाइज आप मेरी पर्सनल आईडी है, हमारे चैनल की भी एक आईडी है, इंस्टाग्राम आईडी, आप हमसे वहाँ पे आके बात कर सकते हैं। और गाइज आपका रिप्लाई ज़रूर दिया जाएगा, बिकॉज गाइज हमारे जितने भी जो व्यूअर्स होते हैं उन्हीं के लिए चैनल बनाया गया है, आपके डॉग की केयर के लिए ही ये चैनल बनाया गया। So guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।